आज मैं लेके आई हूँ हरे मटर के पराठा, वो भी बिना मसाले के। आज हम बिना मसाला के बनाएँगे हरे मटर के पराठा। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस ऑन करके एक पैन हम गरम करेंगे। अब इसमें हम डाल लेंगे तेल। तेल या आप चाहे तो बिना तेल का भी आप इसे बना सकते हैं। अब इसमें हम डाल लेंगे एक चम्मच जीरा, साबुत जीरा, चार पांच टुकड़े अदरक, पाँच छः लहसुन कली यानी छोटे छोटे। अब इसे थोड़ी सी भून लेनी है ताकि इसका जो अदरक लहसुन का कच्चापन थोड़ा निकल जाए, तब तक इसे भून लेनी है। जैसे ये भुनने लग जाए आप इसमें ऐड कर लीजिए हरी मिर्च। हरी मिर्च आपको तीखा जितना पसंद है उतना आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मुझे थोड़ी कम तीखा पसंद है तो कम तीखा खाते हैं, इसलिए दो ही हरी मिर्च इसमें ऐड किए। अब इसमें ऐड कर लीजिए हरी मटर। हरी मटर का पराठा बना रहे हैं तो हरी मटर डाल दीजिए। अब स्वाद अनुसार नमक यानी हाफ चम्मच इसमें हमने नमक ऐड किए। अब इसे थोड़ी सी भून लीजिए, इसे भी ज़्यादा भूननी नहीं है। हरी मटर का कच्चापन निकल जाए तब तक इसे भूननी है, ज़्यादा भूननी नहीं है। ज़्यादा भुनेंगे तो मटर जैसे सिकुड़ सी जाता है ना, एकदम सूख जाती है, इसे हो जाएगी, इसलिए इसे ज़्यादा भुननी नहीं है। बस इसका कच्चापन निकल जाए तब तक इसे भून लेनी है। ये हमारे हरे मटर भुन गई है। अब इसे हम गैस ऑफ करके नीचे उतार लेते हैं। अब इसे ठंडे होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये ठंडी हो रही है तब तक चलिए हम लेंगे एक बाउल। अब इसमें हम डालेंगे गेहूं का आटा। गेहूं का आटा हम ले रहे हैं तीन कप। आप अपने पसंद हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कर लेंगे स्वाद अनुसार नमक, यानी एक चम्मच नमक इसमें हम ऐड किए। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। आपको पराठा कैसे बनानी है, थोड़ी सी कड़क या मतलब खस्ता या नरम, जैसे अगर आपको थोड़ी सी खस्ता बनानी है तो थोड़ी सी तेल डाल दीजिए, ऐसे आपको नरम बनानी है तो इसमें पानी डाल दीजिए। या हमने पानी डाल रहे हैं, पानी डालते हुए इसे आटे को अच्छे से गूंथ लीजिए। थोड़ा थोड़ा इसी तरह से पानी डालिए और आटे को गूंथ लीजिए। अगर आप कड़क मतलब खस्ता बनाना चाहते हैं तो तेल से पहले गूंथ लीजिए, तेल से अच्छे से मैन कर लीजिए, उसके बाद पानी डाल के ऐसे गूंथ लीजिए। और ये देखिए हमारे आटे अच्छे से गूंथ गई है। आटे को हमने अच्छे से गूंथ लिए।
इसे नरम बनानी है तो थोड़ी इस तरह से नरम से इसे रखिए और इसे कवर करके छोड़ दीजिए। मुझे नरम चाहिए, इसीलिए मैं इसे इस तरह से गूँथ रही हूँ। इधर हमारा मटर ठंडा हो गया है। अब एक मिक्सी जार लेंगे, अब इसमें डाल लेंगे मटर। सारे मटर को इसमें डाल देंगे। अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। इसे हल्की दरदरा इसे ग्राइंड करनी है। इस तरह ये देखिए, ये हमने ग्राइंड कर लिए। इसे ज़्यादा पेस्ट ना बनाए, थोड़ी सी इस तरह से दरदरा रहनी चाहिए। अब ये जो आटे हमने गूंथ के रखा था, इसे दोबारा हम अच्छे से गूंथेंगे। मुझे नरम चाहिए तो इसीलिए मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ थोड़ी सी तेल यानी ऑयल इसमें ऐड करते फिर इसे अच्छे से गूँथेंगे। मुझे नरम पराठा चाहिए तो इसीलिए मैं इसमें ऑयल ऐड करें। आपका अगर खस्ता बनानी है तो इसमें भी थोड़ी सी आटा या मैदा इसमें डाल सकते हैं। और इसी तरह से लोइयाँ तैयार कर लीजिए। और ये देखिए इसमें इस तरह से कटोरी से बना लीजिए। दो उंगली के मदद से आप इसमें डाल दीजिए। जो हमने मटर ग्राइंड करके रखा था, इसे डाल दीजिए। आपको जितना डालना, एक चम्मच, दो चम्मच जितना डालना है, उसी हिसाब से डाल लीजिए। अब इसमें थोड़ी सी ऑयल ग्रीस कर लेते हैं, अब इसे बेल लेंगे। आपको खस्ते बनाना है तो इसमें भी थोड़ी सी डाल दीजिए आटा, गेहूँ का आटा या मैदा डाल दीजिए, उसमें बेल लीजिए। मैं थोड़ी नरम बना रही हूँ तो इसमें इसीलिए तेल डाल के इसमें बना रही हूँ। ये देखिए हमारा पराठा बन गई है। चलिए इसे सेक लेते हैं। ये हमने पैन गरम किया है, इसमें डाल दिए, ऊपर से डाल लेते थोड़ी सी घी। आप चाहे तो बिना घी या बिना तेल का भी इसे बना सकते हैं, बहुत टेस्ट लगती है दोस्त। आप एक बार इस तरह से बनाए के देखिए। हमने थोड़ी सी घी डाल रहे हैं ताकि बच्चे चाहते हैं थोड़ी सी घी में थोड़ी पराठा बना दीजिए, इसलिए हम इसे बना रहे हैं। जब मैं अपने लिए बनाती हूँ तो ऐसे बिना घी का भी इसे मैं बना रहे देती हूँ, बिना तेल बिना भी घी का भी अच्छा लगता है। और ये देखिए हमारा पराठा कितना अच्छे से पक गया है। आप देख सकते हैं, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरह बाकी पराठा को भी हम बना देंगे। इतना बात को ध्यान रखिए, जब भी आप अगर नरम पराठा बनाते हैं तो उस आटे को नरम गूंथिए और थोड़ी सी तेल डालिए, इसे आपके नरम पराठा बनेंगे। अगर आप खास्ता बनाना चाहते हैं तो थोड़ी सी आटा डाल दीजिए और तेल डाल दीजिए तो खास्ता बन के तैयार हो जाती है। और इसी तरह ये देखिए हमारे पराठा बन के तैयार हो गया है, गर्मा गर्म पराठा। देखिए कितना अच्छा से हमारा बन के तैयार है ना। आप इसे चटनी के साथ, दही के साथ या सब्जी के साथ, जिसके साथ भी आपको खाने का मन है आप इसके साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। इसमें एक काट के मैं दिखाती हूँ, इस तरह से काट के दिखा रही हूँ, ऊपर से आप इसे तोड़ के भी दिखा सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा से अंदर से भर के हमारे मटर आया है। एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर। हमारे वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.